नमस्कार। प्रायोगिक रसायन शास्त्र कक्षा ग्यारहवीं के लिए आज हम तत्व की पहचान अर्थात एलिमेंट डिटेक्शन के अंतर्गत सल्फर या गंधक की पहचान करेंगे। प्रस्तुत है सल्फर की पहचान पर आधारित प्रयोग। सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट या उद्देश्य लिखना होगा। कार्बनिक यौगिक में सल्फर की पहचान कीजिए। इसमें जो प्रयुक्त सामग्री या प्रयुक्त उपकरण है उसमें इग्निशन ट्यूब, परखनली, परखनली स्टैंड, वॉश बोतल, कीप, फिल्टर पेपर इत्यादि उपकरण प्रयुक्त होंगे। जो अभिकर्मक प्रयुक्त होंगे उनमें कार्बनिक पदार्थ, sodium piece, sodium nitroprusside, lead acetate विलयन, तनु नाइट्रिक अम्ल। इसके पश्चात सिद्धांत, कार्बनिक यौगिक में उपस्थित तत्वों का पता आमतौर पर फ्रेंच केमिस्ट जे एल लेसेग्ने द्वारा विकसित लेसेग्ने परीक्षण से लगाया जाता है, जिसे हम लेसेग्ने टेस्ट भी कहते हैं। कार्बनिक यौगिक चूँकि आयनीकृत नहीं होते हैं, इसलिए कार्बनिक यौगिक को सोडियम धातु के साथ क्रिया की जाती है। संलयन के बाद कार्बनिक यौगिकों के सोडियम लवण बनते हैं, जो पानी में घुलनशील होते हैं और आयनित हो सकते हैं। इन आयनों की सहायता से हम कार्बनिक यौगिक में उपस्थित तत्व का पता लगा सकते हैं। तो इस प्रकार ये सिद्धांत है यहाँ पर कि कार्बनिक यौगिक को सोडियम के साथ फ्यूजन करा के या संलयन करा के हम कार्बनिक यौगिक का सोडियम लवण बना लेते हैं और इसमें जो आयन होते हैं उन आयनों से हम तत्व का पता लगाते हैं। अब सोडियम निष्कर्ष किस प्रकार बनाया जाता है, तो सबसे पहले हम एक प्रज्वलन ट्यूब या ज्वलन नली लेते हैं, उसमें कार्बनिक यौगिक की थोड़ी सी मात्रा लेकर सोडियम धातु का छोटा टुकड़ा डालते हैं। अब प्रज्वलन ट्यूब या ज्वलन नली को तब तक गर्म किया जाता है जब तक कि वह लाल गर्म न हो जाए। जब वह लाल गर्म हो जाती है तो हम परख नली के आँसू जल में उसको डाल देते हैं। जब हम परख ज्वलन नली को आँसू जल में डालते हैं तो ज्वलन नली वहाँ पर क्रैक हो जाती है और जो मिश्रण होता है वो पानी में घुल जाता है। अब इस विलयन को फिल्टर पेपर की सहायता से छान लेते हैं। प्राप्त फिल्टर या निस्यंद को उबालने के बाद हमें सोडियम निष्कर्ष मिलता है। तो इस प्रकार हम सोडियम निष्कर्ष बना लेते हैं।
यहाँ पर जो आप डायग्राम देख रहे हैं, इसमें एक छोटी सी इग्निशन ट्यूब है, ये टेस्ट ट्यूब है। इग्निशन ट्यूब में कार्बनिक पदार्थ और सोडियम का पीस लेकर के उसको लाल तप्त अवस्था तक गर्म करते हैं। फिर उसके बाद उसको हम इसको जल में छोड़ते हैं। देखिए आप, ये इस प्रकार से जल में जाती है और हमको जो मिश्रण प्राप्त होता है उसको हम यहाँ ले लेते हैं परख नली में। फिर यहाँ से हम सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड की दो बूंद मिलाते हैं तो बैगनी रंग प्राप्त होता है, जो ये दर्शाता है कि कार्बनिक यौगिक में सल्फर या गंधक उपस्थित है। परीक्षण सारणी इस प्रकार से तैयार करेंगे। सबसे पहले एक परख नली में सोडियम निष्कर्ष की कुछ मात्रा लेकर ताज़ा F E S O four विलयन और कुछ F E C L three की बूंदें मिलाते हैं, एच सी एल अम्ल मिलाते हैं। यदि कोई रंग नहीं प्राप्त होता है तो हम कह सकते हैं कि नाइट्रोजन अनुपस्थित है। नाइट्रोजन अनुपस्थित है, इसलिए हम जो अगला तत्व है उसकी पहचान के लिए प्रयोग करेंगे। एक परखनली में सोडियम निष्कर्ष की थोड़ी मात्रा लेकर उसमें एक एम एल सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड का विलयन डालते हैं। यदि बैंगनी रंग प्राप्त होता है तो हम कह सकते हैं कि सल्फर उपस्थित है। हम इसके लिए दूसरा परीक्षण भी कर सकते हैं। एक परखनली में सोडियम निष्कर्ष लेकर उसमें यदि लेड एसीटेट मिलाते और काला रंग प्राप्त होता है तो हम कह सकते हैं कि सल्फर उपस्थित है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर दोनों यानी नाइट्रोजन अनुपस्थित का भी परीक्षण लिखना है और सल्फर उपस्थित का भी परीक्षण लिखना है। अब जो रासायनिक अभिक्रिया होगी वो किस प्रकार होगी ये देखिए। सोडियम कार्बनिक यौगिक में उपस्थित सल्फर के साथ क्रिया करके सोडियम सल्फाइड बनाता है, जो सोडियम निष्कर्ष में आता है, और ये सोडियम एक्सट्रैक्ट या सोडियम सल्फाइड सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड के साथ रिएक्शन करके सोडियम थायोनाइट्रोप्रोसाइड बनाता है। सोडियम थायोनाइट्रोप्रोसाइड वह बैंगनी रंग का रंग देता है और इसी से हम उसकी पहचान सुनिश्चित करते हैं कि कार्बनिक यौगिक में सल्फर उपस्थित है। तो परिणाम इस प्रकार लिखेंगे, कार्बनिक यौगिक में सल्फर तत्व या गंधक उपस्थित है।
प्रयोग के अंत में सावधानियाँ लिखना है कि फ्यूजन या संलयन के लिए सोडियम का छोटा टुकड़ा लेना चाहिए। दूसरा, इग्निशन टेस्ट ट्यूब या ज्वलन नली को लाल गर्म अवस्था तक गर्म करना चाहिए। तीसरा पॉइंट है, इग्निशन टेस्ट ट्यूब या ज्वलन नली को सावधानी से गर्म करें। इसके बाद सोडियम निष्कर्ष को इस्तेमाल करने से पहले उबाल लेना चाहिए। तत्व का पता लगाने के लिए या परीक्षण के लिए सोडियम निष्कर्ष की अल्प मात्रा लेना चाहिए। इन बातों को ध्यान में रख करके हम प्रयोग पूर्ण करते हैं। धन्यवाद। आप इस प्रयोग को प्रयोगशाला में कर सकते हैं और उसको आप, आपकी जो प्रायोगिक रिकॉर्ड होती है उसमें सावधानी पूर्वक लिख सकते हैं। Thank you.